हेलो फ्रेंड्स, जैसा कि आपको पता होगा कि 9 तारीख से हमारा प्रोग्राम चालू होने जा रहा था, लेकिन स्कूल द्वारा हड़ताल करने के कारण स्कूलों ने पंजीयन ही नहीं किया है और इसकी तारीख एक दिन के लिए बढ़ा दी गई है। और आप देख रहे होंगे, मैं आपको स्क्रीन पे दिख रहा है कि हमारे जैसे नागपुर की हम बात करें तो साढ़े छः सौ हमारे पास में स्कूल हैं, इससे भी ज़्यादा हैं, और अभी मात्र दो सौ छियासी स्कूल ही रजिस्टर्ड हुए हैं। तो कहने का मतलब ये है कि जब तक ये रजिस्ट्रेशन होगा नहीं, जैसा कि आप मुंबई को देख रहे हैं, मुंबई के सबम एरिया को देख रहे हैं तो वहाँ पे एक सौ अट्ठासी सीट है, मुंबई सिटी में चौवालीस सीट हुई हैं। तो आप ये देख सकते हैं कि जब पंजीयन हुई नहीं है स्कूल तो आरटी की प्रक्रिया होगी कैसे। ये बहुत बड़ी खबर है और आने वाले समय में मैं समझता हूँ कि इसकी डेट आगे भी बढ़ सकती है, क्योंकि जहाँ तक जब तक हमारे पंजीयन पूरे स्कूल नहीं होंगे तो हमारी आरटी की प्रक्रिया नहीं होगी। तो आप ये ध्यान में रखिए और इसके लिए आप आगे के हमारे चैनल को देखते रहिए, क्या आपको वीडियोस में क्या बाधाएं आती हैं, क्या आपको देखना है, वो सारे वीडियोस है उसके अंदर में। आप सुन रहे थे rteactioncommittee के chairman Shahid Sharif, verification officer, verification committee. Thank you so much.